नमस्कार, आप देख रहे हैं Rajasthan AbTak। चुनावी मौसम है और चुनावी मौसम में हर समाज ये चाहता है कि उनको उचित प्रतिनिधित्व मिले। आज इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ है डीडवाना से बार संघ के पूर्व अध्यक्ष, नागौर जिला ब्राह्मण समाज के अध्यक्ष और हिंदूवादी संगठनों के नेता महावीर प्रसाद चतुर्वेदी, जो ब्राह्मण नेता के रूप में इनकी पहचान है। और आज हम बात करेंगे वर्तमान राजनीतिक हालात पर ब्राह्मणों के प्रतिनिधित्व को लेकर। सबसे पहले तो आपका स्वागत करते हैं हमारे चैनल में और आपसे जानना चाहते हैं कि चुनावी मौसम में ब्राह्मणों के प्रतिनिधित्व को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि जिस तरह से माहौल बना है नागौर जिले में, ऐसा लगता है कि किसी भी ब्राह्मण को नागौर जिले से टिकट नहीं मिलने वाली है। इस पर आप क्या कहेंगे?
हमारे जो ब्राह्मण समाज का जो हमारा संगठन है, हमें जब जब भी राजनीतिक पार्टियों ने नागौर जिले में टिकट दी है तब तक ब्राह्मण ने यह परचम लहराया है। मैं बात करूंगा मकराना से भंवरलाल जी राजपुरोहित को भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दी थी और वो जीत करके राजस्थान की विधानसभा में गए थे। नागौर से बात करूंगा बंसीलाल जी सारस्वत और लाडनूं से जब टिकट मिली थी दीपक दीपंकर जी शर्मा को, तो वो भी राजस्थान की विधानसभा में जीत करके गए हैं। इस बार भी हमने बैठ करके ये तय किया कि मकराना, लाडनूं और नागौर तीनों क्षेत्रों में ब्राह्मण बहुसंख्यक है। हमारे पैंतीस चालीस हजार के लगभग वोट है। हमारे नागौर लोकसभा में करीब तीन हजार, तीन लाख आठ हजार पाँच सौ छब्बीस वोट लोकसभा में हमारे ब्राह्मण समाज के हैं। लेकिन आखिर हमें क्यों उपेक्षित किया जाता है? तो हमने हमारे समाज के बैनर तले हमने जो है जयपुर जाकर के और संगठन के जो जितने भी भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारी थे उनको हमने तीन स्थानों पे भारतीय जनता पार्टी की टिकट की मांग की थी। हमने कहा मकराना से हमारे भंवरलाल जी के बेटे जो है उनको टिकट दे दो, जो कि पूर्व प्रधान भी है हिम्मत सिंह जी, उनकी हमने टिकट की मांग की थी। लाडनूं से ओम जी बागड़ा, ओम जी बागड़ा पूर्व में भारतीय जनता पार्टी के मंडल अध्यक्ष रहे हैं, कृषि मंडी में चेयरमैन उनकी पत्नी भारतीय जनता पार्टी से रही है और पिछली बार उन्होंने बगावत करके भारतीय जनता पार्टी से करीब नौ दस हजार निर्दलीय वोट लिए थे। इस बार उनके घर पे सीपी जोशी जी भी गए थे और आपके ये प्रतिपक्ष के जो नेता है, उपनेता, वो भी गए थे। और हमने कहा कि लाडनूं से जो है ओम जी बागड़ा को टिकट दे दो और नागौर से, नागौर से भोजराज जी सारस्वत जो पिछले दस साल से टिकट मांग रहे हैं और वो काफ़ी मंजे हुए नेता हैं और इस बार सर्वे में भी हर जगह उनका नाम था, तो हमने कहा तीनों में से एक जगह हमें टिकट दे दो। लेकिन अभी जो टिकट डिक्लेयर हुई है उसमें नागौर में ज्योति मिर्धा जी को टिकट दे दी, मकराना से श्री राम फिंसर की पुत्र वधु को टिकट दे दी, अब बचा है लाडनू। तो लाडनू से ओम जी बागड़ा जो बचे कि ओम जी बागड़ा जो है उनको टिकट निश्चित रूप से मिलेगी। अगर उनको भी टिकट नहीं मिलेगी तो नागौर ज़िले का ब्राह्मण, जिसको आखिर क्या कारण है कि हाशिया पर धकेल दिया गया, हम लोगों को विधानसभा क्षेत्र वाइज हम बैठ करके हमारे प्रमुख जो ब्राह्मण समाज के प्रमुख प्रबुद्ध हैं उन लोगों को बैठ करके आगे की हमें रणनीति बनानी पड़ेगी।
आपने नाम बताया ओम प्रकाश बागड़ा, लेकिन मनीषा शर्मा और अंजना शर्मा भी लाडनू से टिकट की दावेदारी कर रही थी, लेकिन अब तय हो चुका है, लगभग फाइनल है, आज या कल में सूची आ जाएगी। और ऐसा माना जा रहा है कि करणी सिंह की टिकट लगभग तय हो चुकी है, केवल सूची में नाम आना बाकी है। आपने भी डीडवाना से दावेदारी करने की थोड़ी कोशिश तो की, लेकिन लेट की थी। आप भी दावेदार हो सकते थे, आप अपनी दावेदारी को लेकर क्या कहेंगे?
मेरा ये मानना है कि मैं हिंदूवादी व्यक्ति के रूप में पहचाना जाता हूँ। हमें जातिवाद नहीं करना है और मैं जातिवाद के भी खिलाफ हूँ, लेकिन अब मैं सोशल इंजीनियरिंग के पक्ष में हूँ, मैं सत्ता के विकेंद्रीकरण के पक्ष में हूँ। कुछ जातियाँ राजनीतिक रूप से उनको टिकट दे करके और भेज दिया जाता है और वो जीते हारे वो आगे की बात है, लेकिन हम तो ये कहते हैं कि ब्राह्मण वर्ग भी एक प्रबुद्ध वर्ग है, हम कोई जातिवाद नहीं करते हैं। हमारे पे आरोप लगता है, मैं भी अगर आपको इंटरव्यू दे रहा हूँ, मेरे पे आरोप लगेगा कि चतुर्वेदी जी जातिवादी करते हैं। अरे हमने कभी जातिवादी नहीं की, हम तो सर्वे भवन्तु सुखिन है, सर्वे संतु निरामय की कामना करने वाले लोग हैं, हम तो वसुधैव कुटुंब की कामना करने वाले लोग हैं। हाँ ये जरूर है, हम अगर जातिवाद करते तो हम भगवान श्री राम जो कि क्षत्रिय थे और रावण जो कि ब्राह्मण था, हम रावण को क्यों नहीं पूछते, हम भगवान श्री राम को पूछते। हम जातिवादी नहीं नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि सत्ता में विकेंद्रीकरण होना चाहिए, प्रत्येक जाति की भागीदारी होनी चाहिए। जब तीन बार विधानसभा में से टिकटें मिली, ब्राह्मण जीत के नागौर जिले से हमारा प्रतिनिधित्व किया हमारे समाज का, तो आखिर ये राजनीतिक पार्टियां क्यों टिकट नहीं दे रही है? इस बात को लेकर के निश्चित रूप से मेरे समाज में आक्रोश है और मैं मेरी बात आम जनता तक पहुंचाना चाहता हूं।
आपने कहा कि समाज में आक्रोश है, अगर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों ही किसी ब्राह्मण को टिकट नहीं देती है, उसके बाद ब्राह्मण समाज का क्या निर्णय रह सकता है? कि आप कांग्रेस की खिलाफत करेंगे या बीजेपी की खिलाफत करेंगे?
ये मैं तय नहीं कर सकता। मैं मेरे ब्राह्मण समाज राजनीतिक जागृति मंच का मैं जिलाध्यक्ष हूँ और ये टिकटें जब दोनों तरफ से तय हो जाएगी, उसके बाद में मेरी समाज की जाजम पे मेरे जो प्रबुद्ध लोग हैं, विद्वान लोग हैं, ब्राह्मण जो कि समाज का पथ प्रदर्शक है, हमेशा निर्णायक भूमिका में रहता है, तो हम लोग बैठेंगे, बैठ करके और आखिर हमारी स्थिति कमज़ोर क्यों हुई, आखिर ये राजनीतिक पार्टियां हमें हाशिए पे क्यों धकेल रही है, इसको लेकर के हम चिंतन मनन करेंगे और जो भी निर्णय होगा उस निर्णय से सारा सर्व समाज, सारी जितनी भी राजनीतिक पार्टियों के उम्मीदवार हैं उनको पता चल जाएगा। जो भी निर्णय होगा मैं आपको बता दूंगा।
देखिए, आप डीडवाना से आते हैं, मैं भी डीडवाना से हूँ। अब डीडवाना की टिकट की बात कर लेते हैं। कांग्रेस ने चेतन डूडी को मैदान में उतार दिया है, रामनिवास रॉयल आप पार्टी से उतर चुके हैं और अभिनव Rajasthan पार्टी से भी एक ब्राह्मण चेहरा उतर चुका है। तो क्या आप ब्राह्मण अभिनव पार्टी में जाएंगे, कांग्रेस में जाएंगे? भारतीय जनता पार्टी की टिकट की घोषणा या तो आज हो जाएगी या कल हो जाएगी। अब जो सूत्र बता रहे हैं वो ये है कि जितेंद्र सिंह जोधा को टिकट मिलने वाली है। यूनुस खान का नाम इतने दिन चल रहा था, श्याम प्रताप का नाम भी था, रामाकिशन खिचड़ का भी था, लेकिन अब लगता यह है कि जितेंद्र सिंह जोधा डीडवाना से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार होंगे। तो अब ब्राह्मण समाज का क्या फैसला रहेगा? क्या ब्राह्मण के साथ जाना पसंद करेंगे, भाजपा के साथ जाना पसंद करेंगे या किसी और पार्टी के साथ?
हनीफ साहब, भारतीय जनता पार्टी को ब्राह्मण बनियों की पार्टी कहा जाता था। मैं बताऊं, बचपन में जब हमने होश संभाला तब से हम भारतीय जनता पार्टी का झंडा लिए घूम रहे हैं। वो दिन था जब हम भारतीय जनता पार्टी का झंडा घर पे लगाते थे तो लोग हमें धमकियां देते थे। भारतीय जनता पार्टी की झंडी लगी हुई गाड़ी में बैठते थे तो पत्थरबाजी करते थे। उस समय से हमने जब से किशोर अवस्था में पर्चियां बांटते थे और भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में लाने में हमारी अहम और महत्वपूर्ण भूमिका रही है। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि पैराशूट उम्मीदवार उतर करके और भारतीय जनता पार्टी की टिकट ले लेता है, भारतीय जनता पार्टी में जीत भी जाता है और भारतीय जनता पार्टी के जो मूल कार्यकर्ता हैं उनको भी मैं ये चाहता हूं कि जो ब्राह्मण है, वैश्य है और अन्य जो मूल ओबीसी है, आज नागौर जिले में मूल ओबीसी, बनिया, ब्राह्मण, इन सबको हाशिए पे धकेला जा रहा है। मूल ओबीसी की टिकट एक मिलनी चाहिए थी, ब्राह्मण को दे देते, बनिए को दे देते, मूल ओबीसी को दे देते। आखिर जो केवल कुछ जातियां प्रभावी रूप से जो आंख दिखाती है उनको टिकट देते हैं। हम कोई बोलता नहीं हमारे में से, तो हमें हाशिए पे धकेला जा रहा है। मेरे कहना मतलब है सत्ता का विकेंद्रीकरण होना चाहिए, सोशल इंजीनियरिंग होनी चाहिए, सत्ता में सारी जातियों की भागीदारी होनी चाहिए। और निश्चित रूप से जब लाडनू से ब्राह्मण जीता है, मकराना से ब्राह्मण जीता है, नागौर से ब्राह्मण जीता है, तो टिकट दिए तभी जीता है। हमें टिकट दे करके तो देखिए आप। तो हम तो ये चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी आज विश्व की सबसे बड़ी लोकतंत्र में सबसे बड़ी पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी की नीतियां जो है हम मानते हैं कि राष्ट्र हित में, और निश्चित रूप से नरेंद्र मोदी ने जो कार्य किया है उसकी वजह से आज भारतीय जनता पार्टी दिनों दिन मजबूत हो रही है। लेकिन मैं आज आपको ये कहना चाहता हूं कि ब्राह्मण समाज को उचित प्रतिनिधित्व अगर नहीं मिलता है तो निश्चित रूप से हमारा समाज, मेरे संपर्क में वैश्य वर्ग के भी लोग हैं, मूल ओबीसी वर्ग के भी लोग हैं, सारे नेता मुझे फ़ोन करते हैं, मेरे से मिलते हैं, मुझे कहते हैं वकील साहब आखिर ये पार्टी हमारी थी, इस तरह से क्या हो गया ये। तो मैं हाईकमान से भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को ये मैसेज देना चाहता हूँ, इस प्रकार से सत्ता और संगठन में जो है आज नागौर ज़िले के जिस तरह से हाशिए पे धकेला जाए, उस पर पुनर्विचार किया जाए, नहीं तो वो दिन दूर नहीं जब जो ये सारी जातियां जो आपके साथ उठ करके चिपक रही है, दूर हो जाएगी।
तो ये थे हिंदूवादी नेता महावीर प्रसाद चतुर्वेदी, जिनका यह कहना है कि आजकल किसी भी पार्टी में जाओ, जातिवाद का चुनाव हो गया है और जातिगत आंकड़ों के आधार पर ही टिकट दी जा रही है। अब देखना है कि आने वाले दिनों में जो 25 नवंबर को चुनाव होगा, उस चुनाव में किस आधार पर मतदान होता है, कौन सी पार्टी जीतती है और ब्राह्मणों का मूवमेंट किसकी ओर ज़्यादा रहता है, ये देखने वाली बात होगी। सहयोगी रियाज के साथ हनीफ खान, डीडवाना।